अमताब बनर्जी ने चार जगाओं पर फस्टे बंगाल जार्खन के वीच के बॉर्डर को तीम दिन के लिए सील कर दिया है इसकी पीची की वज़ा बताते हुए उन्होंने कहा कि जार्खन से आ रहे ट्रक बाड़ के पानी में फस सकते हैं प्रतीबन लगाए जाने के बाद दोनों राज्यों के सीमा के पास रास्प्य राज्मार्ग दो और रास्प्य राज्मार्ग चार पर हजारों ट्रक फस गए हैं इसके चलते बॉर्डर पर ट्रकों के लंबी कतार लग गई है इन दिनों बारिश के कारण जार्खन के नदियों में जलसतर काफी बड़ा हुआ है जिसके कारण कई बांदों से पानी छोड़ा जा रहा है ऐसे में बंगाल सरकार का कहना है कि जार्खन द्वारा छोड़े गए पानी से बंगाल में बाड़ वाले हालात बन गए है इस मामली को लेकर बीज़ेपी ने मम्ता सरकार पर निशाना साधा है ये मामला और गंबीर तब हो गया जब पस्टे मंगाल के राज़ेपास सीवी आनन बोस ने बॉर्डर सील करने पर राज़े सरकार के सवाल किये उन्होंने अनुचेद 166 का हवाला देते हुए सरकार से बॉर्डर सील करने का कारण बताने को का है इसकी पीची की वज़ा बताते हुए उन्होंने कहा कि ज़ारकं से आ रहे ट्रक बाड़ के पानी में पस सकते हैं इसके चलते बॉर्डर पर ट्रकों की लंबी कतार लग गई है इन दिनों बारिश के कारण ज़ारकं के नदियों में जलसतर काफी बड़ा हुआ है कारण कई बांदों से पानी छोड़ा जा रहा है ऐसे में बंगाल सरकार का कहना है कि जारकंद द्वारा छोड़े गए पानी से बंगाल में बाड़ वाले हालात बन गए है इस मामली को लेकर बीज़ेपी ने मम्तव सरकार पर निशाना साधा है आपको यह सोचना चाहिए कि लास्ट ओवान ने यहर जो समय गया एक साल गया उसमें अपने क्या किया अपने क्या पस्टि को बराने के लिए सरकार को जो करना चाहिए पस्ट्रिमंगाल सरकार को उनमें बिचार करना चाहिए ये मामला और गंबीर तब हो गया जब अस्टे मंगाल के राज़ेपास सीवी आनन्द बोस ने बॉर्डर सील करने पर राज्य सरकार के सवाल किये उन्होंने अनुचेद 166 का हवाला देते हुए सरकार से बॉर्डर सील करने का कारण बताने को का है